नमस्कार। आ, आ, आज के हम इस वीडियो में शुरू करेंगे वायुमंडलीय आर्द्रता। ये BA पार्ट फर्स्ट के लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें कि इसका प्रभाव हमारे जनजीवन के ऊपर प्रत्यक्ष रूप से पड़ता है। वायुमंडलीय आर्द्रता की बात हम करते हैं तो इसका मतलब क्या है, सबसे पहले हमें देखना है इसको, इसकी परिभाषा क्या हो सकती है। तो सबसे शॉर्ट में मैं बताना चाहूँगी कि वायुमंडल में उपस्थित आर्द्रता को वायुमंडल की वायुमंडल की आर्द्रता कहते हैं। कम अन, अनुपात जीरो से चार प्रतिशत में होते हुए भी यह वायुमंडल का महत्वपूर्ण घटक है। इसका बहुत कम हमारे यहाँ अंश है वायुमंडल में, जीरो से चार प्रतिशत, फिर भी इसको हम बहुत इंपॉर्टेंट मानते हैं क्योंकि यह वायुमंडल में तीनों रूपों में हो रहता है, जैसे गैस में, जलवाष्प में और तरल अवस्था में, तीनों रूप में आर्द्रता हमें देखने को मिलती है। जल की बूंदों तथा ठोस अवस्था में हिमकणों के रूप में होता है। तरल अवस्था में किसमें होता है? जल की बूंदों में। और ठोस अवस्था में किसमें होता है? हिमकणों के रूप में। और आ, सबसे बड़ी बात है कि इसकी जो मात्रा है वो परिवर्तित होती रहती है। तो हमें जो बात करनी है वो बात करनी है कि वायुमंडल में उपस्थित जल वाष्प से वृष्टि बारिश होती है। जलवाष्प विकिरण का शोषण करता है और पृथ्वी तथा ऊष्मा विकिरण को एक सक्रिय नियंत्रक है। वायु में उपस्थित जलवाष्प की मात्रा तूफान के विकास के लिए वायुमंडल में संचालित गुप्त ऊर्जा की मात्रा को निर्धारित करती है। जल के अणुओं में अत्यधिक भूपृष्ठीय तनाव होता है, जिस कारण वह समीपवर्ती जल अणुओं को आकर्षित करने की शक्ति रखते हैं। इससे जल बूंदों और ओस कोहरे तथा धुंध का निर्माण होता है। अब भैया इसके स्रोत क्या है? तो स्टूडेंट इसके जो स्रोत हैं, जलवाष्प का स्रोत एवं वितरण की बात करते हैं तो मुख्य स्रोत क्या है जलवाष्प के? हम जैसे कि आपको बताएँ कि तीनों अवस्थाओं में मिलता है, गैस, तरल तथा ठोस। तीनों अवस्था परस्पर परिवर्तनशील है, चेंज होता रहता है। बर्फ पिघलने पर तरल हो जाती है और कभी-कभी क्या होता है, सम ऊर्ध्वपातन की प्रक्रिया द्वारा सीधे जलवाष्प में बदल जाती है। अधिकांश जलवाष्प महासागरों, नदियों, झीलों, हिम क्षेत्रों तथा हिम नदियों से प्राप्त होता है, जो कुल जलवाष्प का लगभग पचहत्तर प्रतिशत प्रदान करते हैं। महासागरीय तल वायुमंडलीय जलवाष्प का सबसे बड़ा स्रोत है। पवन तथा अन्य वायुमंडलीय संचरणों द्वारा जलवाष्प एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है और अनुकूल परिस्थिति अगर उसको मिल जाती है तो ये क्या होता है, संघनित होकर, कंडेंस होकर वर्षा, ओले और बर्फ़ के रूप में पृथ्वी पर पुनः आ जाता है। पृथ्वी के धरातल पर गिरा हुआ जल पुनः महासागर में पहुंच जाता है और सीधा ही वायुमंडल में प्रवेश कर जाता है। तो ये कुछ इसका चक्र था। अब हम इसमें सबसे पहले शुरू करेंगे वाष्पीकरण।
जल के तरल जल के तरल से गैसीय अवस्था में परिवर्तित होने की प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? वाष्पीकरण कहते हैं। कि जब तर, जो तरल जल है वो एवापोरेट होता है और वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाता है तो इसको हम एवापोरेशन प्रोसेस कहते हैं। अगर हम बात करते हैं तो इसमें हम कह सकते हैं कि एक ग्राम जल को जल वाष्प में परिवर्तित करने के लिए लगभग 600 कैलोरी ऊर्जा का प्रयोग होता है। तो हमें ये दिख नहीं रही कि हमने 600 कैलोरी खर्च कर दी है, पर फिर भी ये एवापोरेशन में एक ग्राम जल को परिवर्तित करने में जब 600 कैलोरी ऊर्जा का प्रयोग होगा और जो हमें दिखाई नहीं दे रही है, उसे हम वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा कहते हैं। पृथ्वी के सभी जलीय भागों जैसे समुद्र, झीलें, तालाब, नदियाँ आदि से तापमान पर वाष्पीकरण होता रहता है। इस प्रकार से कुल क्षेत्र, कुल मिलाकर पृथ्वी के लगभग धरातल का पिचहत्तर प्रतिशत है ये। परंतु वाष्पीकरण हर स्थान पर एक सा नहीं होता, ये भी हमें पता है। तो अब वाष्पीकरण को जो कारण सबसे ज़्यादा प्रभावित करते हैं उनमें मुख्यतः है तापमान। वाष्पीकरण जल की जल को जल वाष्प में परिवर्तित करने की शक्ति सूर्य से प्राप्त होती है। जलवाष्प की मात्रा तापमान पर निर्भर करती है। जहाँ पर जितना अधिक तापमान होगा उतना ही वाष्पीकरण भी अधिक होगा। उष्णकटिबंधीय भागों में ध्रुवीय क्षेत्रों की अपेक्षा बहुत ही अधिक वाष्पीकरण होता है, जिसका मुख्य कारण ध्रुवों पर तापमान की कमी है या सूर्य की किरणों का तिरछापन है। जबकि इसी प्रकार दिन में और रात्रि के तापमान में भी अंतर होता है। तो दिन में वाष्पीकरण कैसा होगा? बहुत अधिक होगा और रात में कम होगा। तो ये सारे कारण हैं वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले। एक होता है स्टूडेंट्स वायु की शुष्कता। वायु जितनी अधिक शुष्क होगी वाष्पीकरण की मात्रा भी क्या होगी? उतनी ही ज़्यादा होगी। इसके विपरीत यदि वायु में पहले ही आर्द्रता अधिक है तो वाष्पीकरण भी कम होगा। और यही कारण है कि वर्षा ऋतु की अपेक्षा शुष्क ऋतु में वाष्पीकरण अधिक होता है। एक है बादल। जब आकाश में बादल छाए होते हैं तो सूर्य से आने वाली ऊष्मा को पृथ्वी पर नहीं पहुँचने पाते और वो बीच में ही इसको बादल इस सूर्य की ऊष्मा ऊष्मा को क्या कर देते हैं? रोक देते हैं। तो इसका मतलब क्या करा उन्होंने? वाष्पीकरण की प्रक्रिया में बाधा डाला और अधिक वाष्पीकरण के लिए मेघ रहित आकाश का होना आवश्यक है, क्योंकि जहाँ मेघ होंगे वहाँ वाष्पीकरण कम होगा। तो हमें भूमध्य रेखा के निकट वाष्पीकरण उष्ण कटिबंधीय मरुस्थलों की अपेक्षा कम है। क्यों कम है? क्योंकि भूमध्य रेखा पर तापमान तो अधिक है, परंतु साथ ही साथ वहाँ पर वर्षा की मात्रा भी अधिक है, मेघ रहित नहीं है। इसलिए भूमध्य रेखा के पास वाष्पीकरण तुलनात्मक रूप से उष्णकटि मरुस्थलों की अपेक्षा कम पाया जाएगा।
चौथा कारण हम बात करेंगे जल क्षेत्र का विस्तार। जहाँ पर जितना बड़ा क्षेत्र होगा वाष्पीकरण उतना ही अधिक होगा, इसलिए समुद्री भागों में स्थलीय भागों की अपेक्षा वाष्पीकरण ऑब्वियसली अधिक पाया जाएगा। पवन का वेग, पवन का वेग जितना अधिक होगा उतना ही वाष्पीकरण भी अधिक होगा। नेक्स्ट लवणता। वाष्पीकरण की दर में दर जल में उपस्थित लवणता पर भी निर्भर करती है। जल में अधिक लवणता होने पर वाष्पीकरण की दर कम हो जाती है और आ, माना जाता है कि समुद्र के लवण युक्त जल में ताज़े जल की अपेक्षा पाँच प्रतिशत वाष्पीकरण कम होता है। आ, ये हमारा हो गया। अब हम बात करेंगे वाष्पीकरण का अक्षांश विस्तार। अक्षांश के अनुसार मैंने इसे में पहले चैप्टर में बता दिया, ज़्यादा इसको मैं डिस्कस नहीं करूँगी। हम बात करते हैं नेक्स्ट चैप्टर की, वो है आर्द्रता की, क्योंकि ये दोनों इंटर रिलेटेड है। वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प को वायुमंडल की आर्द्रता कहते हैं। पृथ्वी के जलीय भागों में जो जल वाष्पीकृत होकर गैस का रूप धारण करता है वह वायुमंडल में मिल जाता है। यद्यपि जलवाष्प वायुमंडल का बहुत ही कम भाग जीरो से लेकर चार प्रतिशत होता है, यद्यपि यह मौसम तथा जलवायु के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जलवाष्प बहुत परिवर्तनशील होता है, जैसे मैंने पहले आपको बताया, और स्थान व समय के अनुसार इसकी मात्रा बदलती रहती है। अब होता क्या है कि वायु की जलवाष्प शोषण करने की एक निश्चित सीमा होती है। सीधी सी बात है, आप पानी पीते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा कितना पी लोगे एक टाइम में? तीन गिलास पी लोगे, आपकी कैपेसिटी होगी। मैं कहूँगी भाई तुम एक साथ एक बाल्टी पानी पी लो तो पी सकते हो? नहीं पी सकते। तो उसी तरीके से वायु की जलवाष्प ये शोषण करने की या ग्रहण करने की एक निश्चित सीमा होती है, जो वायु के तापमान पर निर्भर करती है कि आपको कितनी प्यास लगी। आर्द्रता को ग्राम प्रति घन मीटर में नापा जाता है। इसको आप बिल्कुल अंडरलाइन कर लीजिएगा, ये इम्पोर्टेंट है कि आर्द्रता की यूनिट क्या है ह्यूमिडिटी की, तो ग्राम प्रति घन मीटर। किसी निश्चित तापमान पर एक घन मीटर वायु जितने ग्राम जलवाष्प को शोषण कर सकती है उसे वायु की शोषण करने की क्षमता, capacity to absorb water vapours कहते हैं। जब किसी वायु में उसकी क्षमता जितना जलवाष्प आ गए तो उसे संतृप्त या सैचुरेटेड कहते हैं। भाई आपने पानी पी लिया, आपको पहले प्यास लगी, आपके ने कितना पिया, तीन गिलास पी लिया, अब आप क्या हो गए, संतृप्त हो गए। इसके बाद आपको जितना दिया जाएगा आप नहीं पी पाओगे। यह मात्रा तापमान में वृद्धि के साथ साथ बढ़ती जाती है। तो ये जो मैंने बात बताई आर्द्रता वाली, तो उसके हिसाब से हम ये मान के चलते हैं कि आर्द्रता क्या करती है, जलवाष्प को ग्रहण करने की क्षमता है।
अब आर्द्रता के कई प्रकार होते हैं, तो इनमें सबसे पहला प्रकार है निरपेक्ष आर्द्रता और सापेक्ष आर्द्रता। मैं दोनों को एक साथ ही आपको बताना चाहूँगी कि निरपेक्ष आर्द्रता क्या होती है और सापेक्ष आर्द्रता क्या होती है। तो निरपेक्ष आर्द्रता है, यह किसी निश्चित तापमान पर वायु के निश्चित आयतन में उपस्थित जल वाष्प की वास्तविक मात्रा है। दूसरा, इसे ग्राम प्रति घन मीटर द्वारा व्यक्त किया जाता है। तापमान में जैसे जैसे वृद्धि होती है, निरपेक्ष आर्द्रता में कोई में कोई परिवर्तन नहीं होता, सैचुरेट हो, एब्सोल्यूट हो, हो गई। इससे हम ये पता लगा सकते हैं कि वायु को संतृप्त होने में कितनी मात्रा में उपलब्ध जलवाष्प की आवश्यकता है। एक होती है स्टूडेंट सापेक्ष आर्द्रता। यह किसी निश्चित तापमान पर निश्चित वायु के निश्चित आयतन में जल वाष्प की उपस्थिति मात्रा होती है। इसी तापमान पर उसी वायु आयतन द्वारा अधिकतम जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता को का अनुपात है। इसकी कोई इकाई नहीं होती और इसे सदा प्रतिशत मात्रा में व्यक्त किया जाता है। तापमान में वृद्धि होने से वायु की अधिकतम जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता भी बढ़ जाती है और सापेक्ष आर्द्रता की प्रतिशत मात्रा कम हो जाती है। इसके विपरीत तापमान घटाने से सापेक्ष आर्द्रता की प्रतिशत मात्रा बढ़ जाती है। सापेक्ष आर्द्रता की प्रतिशत मात्रा से वायु को संतृप्त होने के लिए आवश्यक जलवाष्प का पता लगाया जा सकता है। सौ प्रतिशत सापेक्ष आर्द्रता होने पर वायु संतृप्त हो जाती है। तो ये था। अब सापेक्ष आर्द्रता को प्रभावित करने वाले कारक, इसमें मुख्य रूप से जलवाष्प की मात्रा होती है, वायु का तापमान होता है और इसकी इम्पोर्टेंस भी है। इम्पोर्टेंस स्वास्थ्य के लिए मौसम का पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, कृषि की संबंधी गतिविधियों का पता लगाया जाता है और भवन निर्माण इत्यादि में। तो आज के लिए आपका इतना बहुत है। नेक्स्ट वीडियोज़ में मैं इससे रिलेटेड संगठन आपको बताऊंगी।